अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, और अगर कोई पाकिस्तान से बाहर से भी मुझे देख रहा है उन सबको भी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जी आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप सबका बहुत शुक्रिया जो आप मेरी मेरे व्लॉग्स वीडियोस को इतना पसंद कर रहे हैं। तो प्लीज़ इसी तरह मेरे मेरे व्लॉग्स वीडियोस को पसंद करते रहें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें। जी आज का व्लॉग है sardiyo के कपड़ों के बारे में ना, कि बड़ा मुश्किल लगता है ना ये sardiyon के कपड़े निकालने, गर्मियों के रखने। तो आज मैं आपको कुछ बड़े आसान से टिप्स दूंगी कि आप अपने कपड़ों को बड़े आराम से रख सकते हैं। वो एक होता था ना किसी टाइम पे बड़ी टेंशन होती थी जी कपड़े रखने निकालने, तो वो उसके लिए मैं आपको बताऊँ। देखें ये मेरे sardiyon का मैंने बैग खोला, इसमें सारे मेरे sardiyon के कपड़े हैं और जिस तरह मैंने प्रेस करके रखे थे देखें बिल्कुल वैसे उसी कंडीशन में। किस वजह से कि ये जो ब्लैंकेट का जो बैग होता है ना, ये मैंने यूज़ किया। इसमें कपड़े जैसे आप रखेंगे ना बिल्कुल वैसी ही कंडीशन में होंगे, ना उनकी इस्त्री ख़राब होगी ना कोई स्मेल होगी। ये देखें आप, ये टॉप हैं और वो शलवार सूट हैं मेरे, ये स्वेटर है, उससे पहले भी दो स्वेटर मैंने निकाले, तो वो देखें ऐसी कंडीशन में है कि जैसे बस अभी अभी प्रेस हुए हुए हैं ना। ये आप सारे मेरे कपड़े देखें सब बिल्कुल बेहतरीन कंडीशन में है कि जैसे मैंने रखे थे और वैसे ही। अब इनको मैं आराम से ना अपनी जो है ना अलमारी में रख दूंगी कपड़ों को। ये देखें ये है मेरा एक कोट है और ये देखें अब ये बैग हो गया ना खाली। अभी मैं sardiyon के कपड़े बाद में रखूँगी, सबसे पहले मैं आपको बताऊँगी अब हम गर्मियों के कपड़े कैसे संभालेंगे। ये देखिए ये मेरे सारे प्रेस हुए हुए कपड़े पड़े हैं जो गर्मियों के हैं ना। अब ये सारे मैं इसी बैग में, जो मैंने विंटर वाला बैग है ना, इसी में ये डालूँगी <laughs> और बस इसमें पैक कर दूँगी। आप यकीन करें कपड़ों में ज़रा कोई स्मेल नहीं होगी, कोई इस्त्री ख़राब नहीं होगी, बस निकालें और आप अलमारी में रखें और पहनना स्टार्ट कर दें। ये देखिए ये मैं सारे अपने ना अब जो गर्मियों के, जो पूरी गर्मियों मैंने यूज़ किए वो वॉश करवा के, एक प्रेस करवा के तो ये मैंने रख दिए थे। अब देखिए कितनी आसानी हो गई ना, स्टेप वाइज काम किया। <laughs> तो ये देखें ये सारे मेरे कपड़े अब जाएंगे इस बैग में। तो आप भी अगर ब्लैंकेट के कोई आपके पास पुराने बैग्स हों या फिर आप शॉप से जाके ले आएँ, आप यकीन करें आप दुआएं देंगे मुझे। <laughs> मैं तो इस दफ़ा जैकेट्स भी सारी ऐसे ही बैग में रखी हैं और उनको वॉश करने की भी ज़रूरत नहीं। ये देखें सारे, ये अब गर्मियों के ना मैं जो आ, कपड़े हैं ये भी निकाल रही हूँ, सारे अब गर्मियों के कपड़े मैं निकाल के आज तो बस इस बैग में फिल करूँगी और इस बैग को फिर मैं आ, स्टोर में रख दूँगी। और मेरे कपड़े बिल्कुल नए के नए रहते हैं, फिर बिल्कुल उनकी कंडीशन ख़राब नहीं होती। ये देखिए ये जो मतलब अच्छे वाले सूट होते हैं ना <laughs> जो अंदर बाहर पहनने वाले कपड़े होते हैं, ये वो कपड़े हैं।
और ये सारे जो है ना अभी बैग में पैक करके तो मैं रख दूँगी। तो ये छोटी छोटी चीज़ें अगर हम कर लें ना, आप यकीन करिए जो एक बहुत मुश्किल काम लगता है ना, किसी टाइम पे मुझे लगा करता था ये बड़ा मुश्किल काम, यार ये क्या sardiyo ki kapre निकालने हैं, गर्मियों के रखने हैं। और आपको पता है sardiyo ki kapre होते भी बहुत ज़्यादा थे, स्वेटर्स होते हैं, जैकेट्स होती हैं, बहुत सामान। अब ये देखिए, ये मैंने सारी गर्मियों के ये पैक कर दी। अब देखिए इंशाल्लाह अगले साल ज़िंदगी रही तो मैं आपको दिखाऊंगी, मैं इसी कंडीशन में निकालूंगी ये कपड़े। ये देखिए मेरा बैग एक पैक हो गया, एक मैंने ऑलरेडी पैक करके रख दिया हुआ था व्लॉग, क्योंकि लंबा हो जाता है अगर सारी चीज़ें दिखाओ तो। एक बैग मैंने ऑलरेडी पैक करके रखा हुआ है। अब ये वाले जो है ना मेरे इस्त्री होके आए हैं sardiyo ki kapre, ये वाले, क्योंकि इन ये मैंने दूसरे बैग में रखे हुए थे, फिर इनको मैंने वॉश करके, तो ये वो कपड़े हैं जो आम मुझे घर में पहनने होते हैं ना, तो इन कपड़ों को फिर मैंने प्रेस करवा के, तो अब ये सारे मेरे ना कबर्ड में चले जाएंगे सारे कपड़े। और ये हैं देखिए शॉलें। अच्छा प्लेन शॉल आप ज़रूर रखा करें, पता है किसी भी सूट के साथ अगर आप पहन लेना तो बड़ा अच्छा लगता है। किसी भी सूट के साथ आप ले लें शॉल तो बड़ी अच्छी लगती है ना, जैसे सर्दियों में बहुत मज़ा आता है शॉल लेने का। तो अब ये सारी शॉल हैं, ये मैं क्योंकि हैंगर में लगा के रखूँगी, क्योंकि कहीं जाना होता है ना जल्दी, तो ये प्रेस हुई पड़ी होती है, बस फ़ौरन निकालो और लो और निकल जाओ। <laughs> ये देखें अब ये मैंने सारे sardiyo ki kapre जो हैं ना वो जो प्रेस होके आए हुए हैं वो मैं अब रख रही हूँ। बैग वाले तो मैंने रख दिए, वो तो पिछले साल के प्रेस हुए हुए थे, लेकिन ये अभी मैंने फ्रेशली मतलब इनको ना प्रेस करवाया है। ये मेरे सारे सर्दियों के हो गए। अब जो है दो चार स्वेटर्स वो मैं रखूँगी। अभी ये मेरे हैं जी, ये टॉप और जीन्स वगैरह हैं, ये भी हम इधर ही रखेंगे और स्वेटर भी इधर रखेंगे। मतलब बड़ा आराम हो जाता है सच्ची में। आप ये टिप्स ज़रूर करके देखिएगा, आप फिर मुझे बताइएगा कि हाँ आपको आसान लगा कि नहीं। और मुझे बताइएगा आप लोग अपने विंटर के या सर्दियों गर्मियों के कपड़े कैसे संभालते हैं ना, मुझे ज़रूर बताइएगा, क्या पता आपके पास ज़्यादा अच्छी कोई टिप्स हों। तो जी ये हमारा हो गया, ये हम लोगों ने कपड़े रख लिए सारे। <laughs> तो अब मैं आपको बताती हूँ, ये देखें ये शॉल्स जो हैं ना ये सारी मैं एक ही हैंगर में लगा लूँगी। ये भी पिछले साल की वॉश हुई हुई हैं, पिछले साल की, सिर्फ इनको मैंने ना अभी प्रेस करवाया है। और ये देखें ये बड़ा आराम हो जाता है, जो ये ना सामने पड़ी हुई होती हैं, जल्दी में कहीं निकलना हो तो फ़ौरन लेके ना निकल जाएं। सर्दियों में बड़ी अच्छी लगती हैं ना। तो अभी तो यहाँ पे तो बड़ी सर्दी स्टार्ट हो चुकी है जी। अब ये भी मेरी सर्दियों के जी, ये लॉन्ग वाली लॉन्ग वाली ना ड्रेसेस हैं सर्दियों की, सारी स्वेटर्स हैं, ये भी मैं हैंगर में लगा दूंगी सारे ना कपड़े।
बस कपड़े ना बस तैयार हो ना तो वो मज़ा भी आता है कि कहीं जाना है या घर पे भी डेली जब आप नमाज़ पढ़ते हैं तो चेंज करना होता है, बस प्रेस हुए हों तो बस फटाफट निकलो, <laughs> शावर लो, चेंज करो तो जी हम रेडी हो जाते हैं। तो ये हमारे जी कपड़ों का काम जो बड़ा मुश्किल लग रहा था आज हो गया। फाइनली जी सारे काम ख़त्म हो गए। मुश्किल मुश्किल तरीन <laughs> काम था जो हमने कर लिया। तो अब मुझे बड़ा सुकून हो गया। इसके बाद फिर मैंने अपना चाय का एक मग बनाया भर के <laughs> और मैं गार्डन में आ गई। थोड़ा सा ना अपने आप को भी खुश करना होता है ना, तो बड़ा रिलैक्स होती हूँ मैं जब मैं यहाँ पे चाय अपनी लेके आती हूँ ना, क्योंकि आगे चल के फिर आपको पता है सूरज जल्दी ढल जाएगा, अभी भी जल्दी ढल जाता है सूरज, तो फिर तो इतना टाइम नहीं मिलेगा। <laughs> चलिए जी, अगर मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।